जी खैबर पत्थुनखवा के नासिर दुरानी सहाब उन्होंने पैगाम दिया है यह पैगाम जाता है पुलिस को पुलिस वाले अगर देख रहे हैं जरा देखेगा कि पैगाम बड़ा अच्छा पोई जाता है कि जो वी वी आईपी कल्चर है उसको पहचानी है कि वी वी जि लोग हैं इनको पहचानी है कौन है ये वी वी आईपी लोग अब देखिए सीखिए और प्लीज मीनोहन इस पर अमल करने की कोशिश कीजिए डॉक्टर फिजाक बर खान को इजाज़त दीजिए आपसे मुलाकात होगी कल सेम टाइम सेम चैनल अपना बहुत ख्याल रखेग अल्ला ने वो भी बता दिया के वी वी आईपी कौन है अल्ला ने हर चीज डिफाइन की हुई है वो वी वी आईपी आपको रोज और मुझे मिलते हैं आके अल्ला के नमाइंदा बनके उसके पास काड़ अल्ला का होता है और उसकी निशानी ये होगी कि बिलकुली शकल से और हुलिये से लवारस लगेगा फटे वोए कपड़े पैने होगे कमर भी शायद गुर्बत की वज़ा से जुकी हो वो है असल में वी वी आईपी जिसके साथ और कोई नी चल रहा वो जेन में आप रखें कि वो अल्ला का काड़ लेके आए हुए आपके पास और अगर मैं यह ने उसके साथ अच्छा सलुक ना किया तो वी आईपी वाला तो मुझे सिरव ट्रांसफर करता है या करवाएगा तो वी वी आईपी वाल क्या करेगा उस बंदे का सोचों कि यह वी वी आईपी है और इसके पास गரीन लाइन है अल्ला के साथ मिली हुई इसने उपर शकायत लगा दी कि अल्ला मैं तेरे बंदे के पास गया था जिसने तुमारे से जंसी ली हुई थी उसने तो मुझे इंसाफ भी दी है पैसे लेके उसने मुझे जड़क दी है उसने मुझे निकाल दी है उसने मुझे सुना ही नहीं है उसने मुझे कुर्सी भी नी दी बैटने के लिए आप अधादा कर लो कि वो अल्ला उपर से क्या करेगा बड़ी मेरबानी है कि अभी सदाई नी देता मैं अगर सदाई नी दी हुई तो समझो मौलत दी हुई है और अगर मैंने इस मौलत को एक्षेंड करता गया तो मैं फिर फारग हो जाओँगा तो मैं आप से ये अब एक अब अलविदाई जो समझो के मैं आपको एक मशवरा भी दे रहाँ मैं आगे जिन्दगी में बहुत कम लोगों को मशवरा दिया करता था लेकिन अब मैंने जब से ये मैं इस्पेक्टर जरनल बना हूँ मैं समझता हूँ कि मैं उस उमर के और तजर्बे के उस हिस्से में हूँ कि मैं अपनी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँ तो कि मेरा बाकी जो तरीका एकार था वरकिंग का वो लोगों को काम से पता चाल जाता था कि क्या मैंने काम करना और क्या नहीं करना किस बात पर ये सदा देता है और किस बात पर नहीं देता वो आप लोग खुद ही उसके उपर समझ जाते थे लेकिन इन पीरिट के उपर जब उसके बाद मेरा शाहिदा आपके साथ इस तरह का राबता या रबत ना हो तो मैं जरूरी समझता हूँ कि ये चीजे आपको मैं बताओं आपको बहुत सारी चीजे शाहिद लगेंगी कि ये रहे ये क्या आईजी साथ ने मौल्मियों वाली बातें करने शुरू कर दी उसको पता ही नहीं है कि ये रहे असल मसले क्या होते तो मैं आपको बताओं कि मुझे सारे मसलों का अलहमदुल्ला मैं गुजरा हूँ मैंने सारी मेरी सर्विस पंजाब की है मैं सारे वाँ के मुश्कल तरीन अजला में जिसे सेंट्रल पंजाब के मुश्कल तरीन अजला है उन आठ अजला में मैं सस्पी रहा हूँ उस वकर लफ़ डीपियो इस्तवाल नहीं होता था तो मुझे इन तमाम आपकी मुश्कलात का और इन सारी चीजों का पता है कि मैं आपको फर्दी कानी नहीं सुना रहा हूँ मैं आपको तजर्बे की बन्याद पर कह रहा हूँ और इसी के साथ जो मेरा मश्वरा है कि कोशिश करनी है कोशिश जरूरी नहीं सौ फिसस्द हो जाए कोशिश करनी है बाकी हाथ अला पकड़ लेता है वो आगे से फिर पूरा द्रिया पार करवा देता है कोशिश करो कि रोज़ाना अभी आपको लोग बहुत सारे नस्खे बताते हों कि न वैट सेप पे ये खालो ये कर लो ये तीक हो ज़र मैं भी आपको नस्खा बता रहा हूँ कोशिश करनी है कि दिन में दो या तीन कोई काम ऐसे ऐसे करो जो सिर्फ अल्ला के लिए करो और वो काम ये ही वाले नमाद रुदा पहले माशाला करते हो ये उसके बंदे का ख्याल करने चाहे आप उसको सड़क पार करा दो और सारा दिन कोई नहीं मिलता काम